जनाब, pakistan को ये मैच जीतना चाहिए था, यानी जैसी सिचुएशन में आपने ऑस्ट्रेलिया को रिस्ट्रिक्ट कर लिया था 150 रन पर 7 आउट, आखिरी 3 विकेटों पर ऑस्ट्रेलिया को 50 रन चाहिए और आप टेल एंडर्स के हाथों 50 रन कंसीड कर देते हैं। This is something that is definitely not on. यानी pakistan ने एमसीजी में मैच जीतने का एक सुनहरी मौका गंवा दिया है, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि एक बड़ी जबरदस्त एफर्ट पुट की है pakistan की बॉलिंग ने। चाहे ऑस्ट्रेलिया ने 2 विकेटों से कामयाबी हासिल की है, लेकिन pakistan की बॉलिंग की तरफ से एक बड़ी ही स्पिरिटेड एफर्ट देखने को मिली, चाहे शाहीन शाह अफरीदी की नई बॉल से विकेटें लेना हो या फिर haris rauf का मिडल ओवर्स में अटैक, जहां उन्होंने जॉश इंग्लिस, स्टीव स्मिथ और इसके अलावा ग्लेन मैक्सवेल की बड़ी विकेटें हासिल की हैं। बट ऑस्ट्रेलिया ने 3 मैच की सीरीज में 1-0 से बर्तरी हासिल कर ली है। लेकिन मुझे हैरत इस बात की है भाई कि आप इतना अरसा से cricket खेल रहे हैं, यानी pakistan में अगर आप किसी cricket फॉलो करने वाले रैंडम बच्चे से भी पूछेंगे कि ऑस्ट्रेलिया जाकर किस किस्म की सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है, तो वो आपको यही बताएगा कि ऑस्ट्रेलिया में तेज़ विकेटें हैं, वहां पर एक्स्ट्रा बाउंस देखने को मिलेगा और बैटिंग इतनी आसान नहीं होगी, ख़ास तौर पर पर्थ और मेलबर्न में। लेकिन मुझे हैरत यह है कि ये 5-5 7-7 10-10 साल हो गए हमारे इंटरनेशनल प्लेयर्स को, हमारे बैटर्स को cricket खेलते हुए, लेकिन उन्हें आइडिया ही नहीं है कि बाउंसर को किस तरह खेलना है, उन्हें आइडिया ही नहीं है कि आउटसाइड ऑफ स्टंप बॉल को लीव कैसे करना है, किस बॉल को कहां खेलना है, किस बॉलर को किस तरह नेगोशिएट करना है। यानी अगर आप pakistan की बैटिंग देखें तो साइम अयूब जिस तरह आउट हुए वही अवे फ्रॉम द बॉडी खेल रहे हैं, इनसाइड एज होकर आउट हो रहे हैं। अब्दुल्ला शफीक ने इतना पुअर शॉट खेला है, यानी क्रिकेटिंग लैंग्वेज में अगर आप कहें तो zero command, zero control, zero game awareness, body से दूर खेल रहे हैं, बल्ला हैंग कर रहे हैं। यानी यार आप कोई टेल एंडर थोड़ी हैं, आप टॉप ऑर्डर के प्लेयर हैं, आप टीम के ओपनर हैं, आप pakistan के लिए 50 ओवर वर्ल्ड कप खेल चुके हैं और आप स्टार्क को खेल किस तरह रहे हैं, यानी आउटसाइड ऑफ स्टंप अपना बल्ला हैंग कर रहे हैं। फिर कामरान गुलाम का आप आउट देखें, यानी आपको अभी हफ्ता 10 दिन हुए इंटरनेशनल cricket में आए हुए और आप पैट कमिंस के साथ जो है वो पेचा डालने की कोशिश कर रहे हैं, स्टीव स्मिथ बन रहे हैं, लेकिन क्या बॉल किया पैट कमिंस ने, यानी कह लें कि प्रॉपर अंदाज से नचा के रख दिया था कामरान गुलाम को। muhammad rizwan की आप बैटिंग देख लें, थोड़ी सी रेजिस्टेंस उन्होंने दिखाई, लेकिन 70 बॉल पर 40 रन करना, यानी ये कहां की cricket है भाई। एक बेसिक रूल ये है कि अगर आपसे बाउंड्री नहीं लग रही, बॉलर्स को खेलने में मुश्किल हो रही है, तो आप सिंगल डबल लें, स्ट्राइक रोटेट करें, अपने ऑपोजिशन पर प्रेशर डालने की कोशिश करें। लेकिन यहां तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है ना अपने ऑपोजिशन पर प्रेशर डालने का। लेकिन पूरे मैच में pakistan के लिए 2 सिल्वर लाइनिंग्स थी। एक तो pakistan के नंबर 1 प्लेयर babar azam का फॉर्म में वापस आना। आज कोई लगभग सुबह नौ साढ़े नौ बजे का टाइम था भाई, यानी नींद आ रही थी, लेकिन दिल चाह रहा था कि babar azam रन्स करें। और जिस तरह बाबर ने परफॉर्म किया, यानी आज बॉल वन से मैंने बाबर की पूरी बैटिंग देखी, बॉल वन से लग रहा था कि babar azam आज डिफरेंट जोन में है, वो डिफरेंट तरीके से खेल रहे हैं, वो डिफरेंट एरा में बैटिंग कर रहे हैं। यानी वो पुराना babar azam जो फेयरलेस cricket खेलता था, वो पुराना babar azam जो प्रेशर के बगैर खेलता था, आज अगरचे 37 या प्रॉब्ली 34 उन्होंने किया, लेकिन बड़ा फ्लॉलेस खेले भाई। पैट कमिंस को वो बैकफुट पंच मार रहे हैं, स्टार्क को वो ऑन साइड में ड्राइवे मार रहे हैं, यानी अच्छा लगा babar azam को फ्लो में देखकर, babar azam को रन्स करता देखकर। दूसरी जानिब जनाब pakistan के लिए एक और सिल्वर लाइनिंग नसीम शाह की। नसीम शाह को pakistan, मुझे नहीं समझ आती कि अप दी ऑर्डर प्रमोट क्यों नहीं करता, एटलीस्ट शाहीन से ऊपर आप भेज दें नसीम को। अगर आपके पास स्पिनर्स नहीं है टीम में तो मेरा ख्याल है टेल एंडर्स की शुरुआत जो है वो नसीम से होनी चाहिए। आज भी उन्होंने जिस तरह बैटिंग की है, स्पिनर्स को चार्ज किया, फास्ट बॉलर्स के अगेंस्ट उन्होंने छक्के लगाए, इरफान नियाजी ने अच्छी बैटिंग की, बड़ा अनफॉर्चुनेट रहा, वो रन आउट हो गए। लेकिन उसके बाद भाई 204 रन डिफेंड करते हुए, शुरू में तो pakistan के बॉलर्स की पटाई हुई, अगरचे शाहीन ने शॉर्ट को आउट किया, फिर जैक फ्रेजर मगर्क भी आउट हो गए, लेकिन कमबैक pakistan का बहुत जालिम रहा भाई। 120 पे 2 आउट से 150 पे ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के साथ आउट करना, उनको बैकफुट पर पुश करना, ये शो करता है कि भाई pakistan के अंदर नेवर डाई एटीट्यूड जो है ना, यानी आपने कभी गिरना नहीं है, ये एटीट्यूड pakistan के अंदर है। And this is something I like the most कि भाई कोई भी सिचुएशन हो जाए, हार नहीं मारनी, हिम्मत कभी भी नहीं हारनी। बट ऑस्ट्रेलिया प्लेड वेल। थोड़ा सा दुख जरूर है यार कि ये जो 3 विकटें हैं ना, आप टेल एंडर्स को आउट कर सकते थे। कमिंस की तो मैं क्या ही बात है, मतलब कमिंस पे तो बात करने की जरूरत ही नहीं है ना। इतना चैंपियन माइंडसेट, इतना स्ट्रॉन्ग हेडेड, इतना जबरदस्त टेम्परामेंट एक बंदे का कि कोई भी सिचुएशन हो, चाहे 90 पे 6 आउट हैं, 7 आउट हैं अफगानिस्तान के अगेंस्ट, तीन दो सौ नब्बे करना है तो वहां वो खड़े रहेंगे, अ, मैक्सवेल के साथ। चाहे आईपीएल में 12-13 बॉलों पे 50 करना है, वहां वो छक्के मार देंगे। और चाहे आज pakistan के अगेंस्ट 50 चाहिए था, उन्हें बस खड़ा रहना था, बैट टू बॉल करना था, और उन्होंने वो करके ऑस्ट्रेलिया को मैच जितवाया। But Pakistan would surely think कि भाई हमने कमबैक अच्छा किया है, बट हमें मैच खत्म करना चाहिए था, इस सिचुएशन से हमें मैच जीत कर बाहर जाना चाहिए था। अगले मैच में pakistan वुड श्योरली वांट कि उनकी बैटिंग बेहतर परफॉर्म करे। ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराना है, पेसर आपके पास 4-5 तगड़े हैं, लेकिन जब तक बैटर्स रन नहीं करेंगे शायद आपके लिए इतना आसान ना हो ऑस्ट्रेलिया में सीरीज जीतना।